जबलपुर के शहपुरा में विकासकारियों के नाम पर लाखों उपय की सरकारी बिल्डिंग तयार की जा रही है। लेकिन ठेकेदार नियमों को दरकिनार कर रही है। आलम ये है कि बिल्डिंग बनके तयार हो जाएगी और बिना किसी जांच के बिल भी पास हो जाएगे। निर्मान में घटिया स्तर की मिट्टी वाली रेत का इस्तिमाल किया जा रहा है। शहपुरा स्वास्ते केंद्र में बन रही बिल्डिंग में जब छट की ढुलाई का काम शुरू हुआ तो अचानक शहपुरा कॉंग्रेस के कारेकरता और अन्य लोग मौके पर पहुँचे तो देखकर दंग रह गए। यहाँ पर मौके पर देखा कि मिट्टी वाली रेत का उपयोग किया जा रहा है। आनन फानन में तुरंत छट डलाई का काम कॉंग्रेसी कारेकरताओं ने बंद करा दिया और ततकाल मौके पर फोन लगाया तो ठेकेदार ने कॉंग्रेसी निताओं को धमकी दे डाली कि सीरी रेता लगाएं को हमारा कुछ नहीं करेगा तो मैंने बूला है तो यह फाईर कर वाली में तेरा काम नहीं चलने दूँगा और जब तक यह नहीं आएगा उसका कारण यह है कि इसमें जो माटेरियल की क्वाल्टी यूज हो रही है वह बहुत लो क्वाल्टी की है जिस से हम मिट्टी समझ लें रहे इतना कहके और जो सेमेंट भी यूज हो रही है वो भी बिल्कुल लो क्वाल्टी की है तो इस कारण से हमने आज सहपरा हास्पिटल परिसर में जो बिल्डिंग का कारे चालू है आम जन को देखते हुए इसको रोगने का कारे किया है वही जब रेत यूज की जारी है वो मिट्टी मिक्स है जिसके कारण उसकी जो है गुडवत्ता अतनी अच्छी नहीं है और उसका अगर उपयोग होता है तो बिल्डिंग जो निर्माण होगी उसमें भी जो है कमजोर होने की आशंका व्यक्त की है तो कल ही मामला संग्यान में आया है अभी हम लोग देख रहे हैं कि उसमें अजिंसी कौन है जो काम करवा रही है और कौन सा विभाग है उसमें काम करवा रहा है तो उनसे बात करके अभी कल तो काम रुकवा दिया गया है और जैसी हम लोगों जानकारी होती बात करके फिर से पुना जो है अच्छी क्वालिट वही नगर के लोग और जनप्रतिनिधियों का कहना है कि अगर सरकारी कर्मचारी आकर गुणवत्ता हीन भवन निर्मान का काम नहीं रुकवाते तो मजबूरन हमें रुकवाना पड़ेगा।